नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya excellent YouTube channel पे। आज की डेट में आपको बताने वाले हैं electrician theory ITI first year के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और जितने भी क्वेश्चन आपको इस वीडियो में बताए गए सभी क्वेश्चन ITI exam में बार-बार पूछे गए हैं। तो चलिए आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सभी लोग वीडियो को आप बिल्कुल कंप्लीट देखिएगा और यदि आप प्रैक्टिकल या इंजीनियरिंग ड्राइंग या सीबीटी एग्जाम में जितने भी क्वेश्चन पिछले साल पूछे गए थे उसे आप देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट आप एक बार चेक कीजिएगा, वहां पर आपको सारे क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए आज का क्वेश्चन शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि श्रेणी सी के अग्निशामक किस प्रकार की आग को बुझाने के काम आते हैं, जैसे कि ए ऑप्शन कागज की आग, बी ऑप्शन पेट्रोल की आग, सी ऑप्शन एलपीजी की आग और यहाँ पर डी दिया गया तारों और मशीनों की आग। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं साथियों, जो श्रेणी सी के अंतर्गत आता है वो एलपीजी आता है। क्या आता है? एलपीजी आता है। लेकिन यदि आप क्रम वाइज यहाँ पर जानना चाहते हैं कि श्रेणी ए के अंतर्गत क्या आता है, श्रेणी बी के अंतर्गत क्या आता है और श्रेणी सी के अंतर्गत क्या आता है, तो आप ध्यान से देखिए। सबसे पहले हम बात करेंगे श्रेणी ए के अंतर्गत। तो श्रेणी ए के अंतर्गत जो अग्निशामक के यहाँ पर बात करें तो इसमें आपका आता है लकड़ी, कागज, कपड़ा की जो आग होती है उसको बुझाने के लिए हम श्रेणी ए का प्रयोग करते हैं। और वहीं यदि बात करें श्रेणी बी की साथियों, तो श्रेणी बी में जो आपका आता है मिट्टी का तेल आता है, डीजल पेट्रोल की आग को बुझाने के लिए श्रेणी बी अग्निशामक का उपयोग करते हैं। और वहीं यहाँ पर सी की बात करें, जैसे कि क्वेश्चन में भी कहा जा रहा है कि श्रेणी सी के अग्निशामक किस प्रकार की आग को बुझाने में काम आता है, तो ये जो होता है गैस, जैसे कि गैस आपका हो गया तो गैस के द्वारा जो लगने वाली आग होती है उसको बुझाने के लिए हम श्रेणी सी अग्निशामक का प्रयोग करते हैं। और यहाँ पर आपका क्वेश्चन में यही भी पूछ रहा है, तो यहाँ पर आपका जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। सभी लोग मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए साथियों। अगला क्वेश्चन आपके सामने, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि ओम के नियम के अनुसार, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसमें बहुत सारे छात्र कंफ्यूज भी होते हैं। जैसे कि ए ऑप्शन दिया गया V बराबर आर, बी ऑप्शन दिया गया आर बराबर आई अपान भी और सी ऑप्शन दिया गया आर बराबर भी अपान आई और डी ऑप्शन दिया गया भी बराबर आई अपान आर. तो हमको देखिए ओम का नियम आपको याद होगा तो इसमें आपको तीन ही अक्षर देखने को मिलते हैं, एक आपका आर होता है और एक आपका भी होता है और एक आपका आई होता है। और इसी के अनुसार जो होता है इसका रिलेशन बनता है ओम का नियम का। जैसे कि इसका पहला जो सूत्र क्रिएट होता है वो आपका होता है आर बराबर वी अपान आई। इसके बाद अगला जो यहाँ पर इसका सूत्र क्रिएट होता है आई बराबर वी अपान आर होता है। और तीसरा जो इसका यहाँ पर रिलेशन बनता है वो भी बराबर आर आई का बनता है। तो इस तरह यहाँ पर तीन सूत्र इससे क्रिएट हो जाते हैं। तीन अक्षर के अनुसार आप तीन जो है इसका सूत्र क्रिएट कर सकते हैं। आर बराबर वी अपान आई, आई बराबर वी अपान आर और वी बराबर आर आई। तो आप साथियों यहाँ पर ऑप्शन में आपको देखने की ये जरूरत है कि कौन सा ऑप्शन यहाँ पर मैच कर रहा है। तो आर बराबर वी आई, आप यहाँ पर ध्यान देखिएगा, आर बराबर वी आई आपका जो है ये आपका बिल्कुल सही हो जाता है। ओम के नियम के अनुसार आर बराबर वी आई, ये आपका सी ऑप्शन दिया गया है, ये आपका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। सी ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर तीन, जिसमें पूछा जा रहा है कि सोल्डरिंग आयरन की बीट किस धातु की होती है, तांबा की या नाइक्रोम की या कार्बन की या यूरेका की। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए जो सोल्डरिंग की आयरन की जो बीट होती है वो तांबे की बनी होती है। किस चीज की बनी होती है? तांबे की। और ऑप्शन में आपको जो देखने को मिल रहा है ऑप्शन नंबर ए तांबे का, ये आपका ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर ऐसे ही खत्म नहीं होता है। अब यहाँ पर सवाल आपसे ऐसा भी पूछा जा सकता है कि सोल्डरिंग आयरन की जो बीट होती है ये जो तांबा की ही क्यों बनाई जाती है। ये तो आपका कंफर्म हो गया कि तांबा धातु की बनाई जाती है, लेकिन इसके पीछे का रीजन क्या होता है कि ये तांबे की ही बनाई जाती है। तो आप ऐसे कह सकते हैं कि इसमें जो होता है उष्मा जो होता है सबसे जल्द आपकी होती है, मतलब ट्रांसफर जो होती है ये सबसे सबसे ज़्यादा इस सबसे तेजी से होती है। तो और ये जो होता है ये काफ़ी गर्म जल्द हो जाता है। तो हम कह सकते हैं कि ऑप्शन नंबर ए जो हमारा दिया गया है ये हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाता है इसी रीजन के कारण। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि एक हार्स पावर बराबर कितना वाट या क्वेश्चन मार्क लिखा गया है, आपका वही मतलब हुआ। क्वेश्चन मार्क मतलब क्या, कैसे और कितना, इसी में आपका जो लगता है क्वेश्चन मार्क लगता है। अब यहाँ पर ऑप्शन में एक कह रहा है 735 वाट, बी ऑप्शन है 736 और यहाँ पर सी दिया गया 735 और डी ऑप्शन दिया गया 746। तो आप सभी को मालूम होगा साथियों, काफी इजी है, एक हार्स पावर बराबर 746 वाट होता है और इसमें आपको जो देखने को मिल जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है 746 वाट। या आप इसको दशमलव में लिखना चाहते हैं तो सात सौ छियालीस दशमलव छः नौ नौ आठ सात दो आठ हो जाता है, ऐसे भी आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर पाँच, जिसमें पूछा जा रहा है कि एमसीबी का पूरा नाम क्या है। आप सभी को मालूम होना चाहिए एमसीबी का पूरा नाम होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, और जिसका काम होता है हाई वोल्टेज के कारण ये जो हो जाती है बंद होकर विद्युत परिपथ को बंद कर देना, जिससे क्या होता है वायरिंग और जो यहाँ पर, अ, अदर जो यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट होते हैं वो उसका उसमें कोई भी नुकसान नहीं होता है। तो एमसीबी की इसमें मेन जो भूमिका होती है वो किसी भी चीज़ को आपका जो भी यहाँ पर, अ, सर्किट है उसको यहाँ पर ख़राब नहीं होने देता है। जब इसमें क्या होता है हाई वोल्टेज होता है तो ये जो इसके कारण क्या हो जाती है ऑटोमेटिक बंद हो जाती है। अब ऐसे आपको कई और भी आपको ब्रेकर देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आपका एक होता है E L C B, O L C B और भी बहुत सारे ब्रेकर होते हैं। एयर सर्किट ब्रेकर होता है, अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर होता है, ऐसे बहुत सारे सर्किट ब्रेकर होते हैं। तो यहाँ पर केवल एमसीबी के बारे में पूछा जा रहा है, तो इसमें आपका इसका पूरा नाम होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, जो कि ऑप्शन में आपको सी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो सी ऑप्शन साथियों हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए, जिसमें साथियों अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि चुंबकीय हर्ट्ज का मात्रक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखिए साथियों चुंबकीय हर्ट्ज का जो मात्रक होता है वो क्या होता है, तो चुंबकीय हर्ट्ज का मात्रक होता है वेबर। क्या होता है साथियों, वेबर होता है। और इसमें आपका न्यूटन, कूलाम और फैराडे, ये जो होता है ये क्या होता है, ईएमएफ का मात्रक होता है। तो इसमें आप क्वेश्चन के अनुसार चलिए तो यहाँ पर आपका बी सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और भी बहुत सारे ऑप्शन दिए गए फैराडे, न्यूटन और कूलाम, इसको भी आप ध्यान से देख लीजिएगा, कोई भी कंफ्यूजन होगा आपका तो खत्म हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन है साथियों आपके सामने, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि भारत में सप्लाई फ्रीक्वेंसी है, भारत में कितना यहाँ पर सप्लाई फ्रीक्वेंसी है, चालीस या पचास या साठ या सत्तर। ये काफी इजी क्वेश्चन है और ऐसा क्वेश्चन आपको परीक्षा में बार-बार देखने को मिलेगा। मैं आपको बता दूं साथियों, हमारे समय में सेमेस्टर वाइज था और सेमेस्टर वाइज में ये जो आपका था या तो फर्स्ट सेमेस्टर में पूछा जाता था या सेकंड सेमेस्टर में, ये तो कंफर्म था। तो ये आप इसको रट लीजिएगा। आप सभी को मालूम होना चाहिए भारत में जो सप्लाई की फ्रीक्वेंसी है वो पचास है। कितना है साथियों, पचास फ्रीक्वेंसी है। और ये जो आपका है वोल्टेज की बात करें तो दो सौ बोस, अ, दो सौ बीस वोल्ट के साथ बीस परसेंट आपका है। तो ये आपका जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर आठ, जिसमें पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा एक डायोड है, जैसे कि एम एन और ओ पी और यहाँ पर पी एन और डी पी। देखिए एम एन डायोड का तो ये कभी आपने सुना ही नहीं होगा, ना ही आपने ओ पी डायोड का नाम सुना होगा। अब यहाँ पर देखिए पी एन जंक्शन डायोड का नाम आपने सुना होगा, तो ये आपका सी हो जाता है बिल्कुल करेक्ट आंसर, जो कि पी एन एक क्या होता है, डायोड होता है, और इसकी एक जो साइड होती है पी टाइप की, एन टाइप की जो होती है, ये आपका होता है। तो ये आपका जो सही हो जाता है साथियों, आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने, ये भी क्वेश्चन आपका परीक्षा के लिए काफी इंपॉर्टेंट है और इसमें पूछा जा रहा है कि यूरेका तार, यूरेका तार में जो यहाँ पर मात्रा होती है वो तांबे की मात्रा कितनी होती है और निकिल की या जो भी पदार्थ इसमें प्रयोग किया जाता है उसकी मात्रा क्या होती है, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। जैसे कि ए ऑप्शन दिया गया है तांबा का 60% और 40% निकल का, और यहाँ पर दिया गया 60% तांबा का, 40% स्टील का और 30% नाइक्रोम का, या 70% निकल का, या 30% स्टील का और 70% तांबा का। तो एक चीज ध्यान रखिएगा साथियों, यूरेका तार जो होता है, जो होता है ये एक आपका एलॉय वायर होता है। क्या होता है? एलॉय वायर होता है, और जिसमें जो होती है इसकी मात्रा तांबा में कितनी होती है, 60 होती है, और निकल में कितनी होती है साथियों, 40 होती है, और ये दोनों मिलकर क्या बनता है, ये आपका यूरेका तार बनता है। अब इसमें ऑप्शन में आपको देखने को मिल जाता है ऑप्शन नंबर बी, तांबा में चालीस, सॉरी तांबा में 60 और स्टील में 40। ऑप्शन नंबर जो दिया गया है बी हमारा, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने जिसमें पूछा जा रहा है कि यदि किसी डीसी परिपथ का प्रतिरोध 10 ओम तथा सप्लाई फ्रीक्वेंसी 20 वोल्ट है तो धारा का मान ज्ञात करो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब यहाँ पर हम लगाएंगे ओम का नियम। क्या लगाएंगे साथियों? ओम का नियम लगाएंगे, जो कि मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में सूत्र ओम का बताया था, जो कि यहाँ पर हम यूज करने वाले हैं आर बराबर वी अपान आई। तो अब यहाँ पर देखिए कहा क्या जा रहा है कि 10 ओम तथा सप्लाई फ्रीक्वेंसी कितना दिया गया, सॉरी सप्लाई कितना दिया गया, 20 वोल्ट दिया गया है। तो धारा का मान मतलब कि आई का मान यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो आप इसको लगा सकते हैं। ये आपका ऐसे ही दिख रहा है, आई को आप बाहर कीजिए, तो जब साथियों यहाँ पर आप आई को बाहर करेंगे तो आपका जो सूत्र हो जाएगा आई का बराबर ये आपका हो जाएगा V अपान आर. तो V का मान कितना दिया गया, 20 दिया गया, और यहाँ पर 10 किसका मान दिया गया, ओम का, प्रतिरोध ओम का, तो आर का मान यहाँ पर 10 दे दिया गया, तो ये आपका 10 दो ना के हो जाएगा 20, तो ये आपका 2 जो आपका आ जाएगा धारा का मान आ जाएगा। और 2 जो ऑप्शन में आपका दिया गया, ऑप्शन में डी ऑप्शन दिया गया है, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं साथियों, अगले क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह को, जिसमें पूछा जा रहा है कि वोल्टेज रेगुलेशन मेन उपयोग होता है। वोल्टेज रेगुलेशन में जो उपयोग होता है वो कौन सी यहाँ पर चीज है, जैसे कि जेनर डायोड, बी ऑप्शन विभवांतर, सी ऑप्शन फ्यूज और डी ऑप्शन रिले। तो साथियों देखिए यहाँ पर आपका सही हो जाएगा option number A Zener diode. Reason क्या है, देखिए वोल्टेज रेगुलेशन में जेनर डायोड उपयोग होता है, सभी को मालूम है। और ये जो डायोड होता है साथियों, इसका एक ही काम होता है, फ्यूज रिले विभवांतर विद्युत परिपथ में लगाना। और ये आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन साथियों यहाँ पर पूछा जा रहा है कि द्वितीयक सेल है, ए ऑप्शन डेनियल सेल या लेड एसिड सेल या मरकरी सेल या लेकलांसी सेल। साथियों लेड एसिड सेल जो होता है एक द्वितीयक सेल होता है। रीजन क्या है इसका, इसे बार बार आप चार्ज करके उपयोग में ला सकते हैं और जिसे बार बार चार्ज करके उपयोग में लाया जा सकता है वो आपका आता है द्वितीयक सेल के अंतर्गत। इसको हम बोलेंगे ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही हो, सॉरी साथियों बी ऑप्शन सही हो जाएगा, lead acid cell, B option बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर तेरह, ये भी क्वेश्चन आपका परीक्षा में कई बार पूछा गया है। इसमें पूछा जा रहा है कि तांबे का गलनांक, ए ऑप्शन दिया गया 960, बी ऑप्शन 1020 और सी ऑप्शन दिए गए 1086 और डी ऑप्शन दिए गए 1122। तो देखिए तांबे का जो गलनांक होता है 1000 कितना होता है, छियासी होता है, 1086 होता है। मतलब कि 1086 पे तांबा जो होता है सॉलिड लिक्विड स्टेज में आ जाता है। और यहाँ पर आपका जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है 1086। आगे देखते हैं अगले, अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने जिसमें पूछा जा रहा है कि इनमें से अचानक पदार्थ है, सॉरी अचालक पदार्थ है, जैसे कि अभ्रक, B option tin, C option सीसा और डी ऑप्शन पारा। इनमें से अचालक पदार्थ कौन है? तो इसमें अभ्रक जो आपका आएगा ये अचालक पदार्थ के अंतर्गत आएगा। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं साथियों अगले क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह को, जिसमें पूछा जा रहा है कि सोल्डरिंग आयरन का एलिमेंट होता है तांबा का या जस्ता का या यूरेका का या नाइक्रोम का। तो ये जो बना होता है साथियों किसका बना होता है? ये बना होता है नाइक्रोम का। तो ऐसे भी आप कह सकते हैं कि सोल्डरिंग आयरन का एलिमेंट कॉपर से बना होता है और जो इसका एच एम जो होता है उसको निकल से भी बना जा, बनाया जा सकता है या निकल से भी बनाया जाता है। तो नाइक्रोम यहाँ पर जो आपका सही हो जाएगा, ये आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी। तो इस वीडियो पर एक लाइक कीजिएगा और चैनल पे नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे ही आपको क्वेश्चन कोई जानकारी डेली आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाती है।